तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी जो मेरा होस है और लाड़ा बेटा तेरा मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे यादा तेरे न मिटा है न मिटेगा कभी चर्चा दे रहा गोरे हुसैन के हैं काले हुसैन के हर रंग में हैं चाहने वाले हुसैन के उस वक्त तक दोस्त कयामत ना आएगी जब तक रहेंगे चाहने वाले हुसैन के जिकर शहीद आजम कॉनफरेंस उबरा की सर्जमीन पे मुझाईद है इस अजीम प्रोग्राम में तश्रीश फर्मा मुखमिल्द के माय ना जुल्मा एहल सुन्नत शौराए किराम कयाम गाह में तश्रीश फर्मार मुखमिल्द के इसलाम को नाजर एहल सुन्नत मुझाहिद दौराए दिगर हाजरीन उ नाजरीन पेशे नजर बैठे हुए हमारे तमाम तर सामईने कराम इसलाम रिष्टे की मा बहने असलाम आलेकुम और रह्मतुल्द लाहिव बरेकाट सुभान ल्लाह काबिल सत्मुबारक बाद है एहल अबरा जिन्होंने मुहर्णुल्हराम शरीफ के इस अजीम ऐयाम में जिकर शुहदाए करवला के नाम से मौसुल्द इतना शांदार प्रोग्राम का इहत्माम किया ओबरा की सर्जमीन का हर फर्द काबिल सत्मुबारक बाद है इन्शाललाहु गर्मान धीरे धीरे हम आपके करीब होंगे और इन्शालला आप भी हमारे करीब होंगे अभी मैं 60 मिनट के लिए माइक पे हाजिर आया हूँ पहले मैं ये ऐलान कर दूँ के इश्तिहार के जरीए से ऐलानात के जरीए से सोशल लीडिया के जरीये से आपने जिन जिन खुतबा शोरा का नाम पढ़ा है अलहम्दुलिल्ला वो सब के सब हाजिरा चुके हैं मुफक्र इसलाम मुजाहिद दौना अल्लाम मुफ्ती मुजाहिद हुसाइन सहब कि इबला रजबी ये लहाबाद क्यामगाह पे तश्रीफ फर्मा है बादशाह कलार्सिकल हजरते नसीन सहर गयावी सहब भी तश्रीफ लाचुके हैं शेहन शाहिद रंडर्म हजरते हसीबुला जिगर सहब इरिशाद बनारसी सहब जिगर हमारे जितने भी कुर्ब जवार के अत्राफो जवानित के ओलमा शोरा आईममा असासिजा तलबा हुज्जाज सब के सब सब तश्रीफ फर्मा हैं मैं तमामी हज़रात की बारगाह में मौबममतों का खिरात पेश करता हूँ अब बिला ताखीर मैं प्रोग्राम की कारवाई को आगे बढ़ा रहा हूँ है अब मैं चाहता हूँ कि सब से पहले कर बैठी है आईए सरकार की में डट कर बैठी है अगर सची महपत सरवरे कवनैन से तो हो गया चलसा शुरू अब तो सीमत कर बैठी है जरा पीजे वाले लोग करीब आईए आप लोग करीब आजाए और वह पान की दुकान पर बहुत सारे लोग खड़े हैं उनसे गुदारि जो हजरात दाहिने तरफ सड़क पे घूम रहे हैं अगर्चे वो कमीटी के हैं या फिर रजाकार की सुरत में हैं या बाहर के महमान हैं मैं सबी लोगों से गुजारिश करना चाहे जाओं कि आप पिला ताखिर तश्रीफ ले आए इन चार मिस्रूस के साथ मैं आप तमामी हजरात को दावत मुखबत दे रहा हूं कि जमालो नूर की चादर तनी है तुम भी आजाओ जमालो नूर की चादर तनी है तुम भी आजाओ रसूले पाक की महफिल सजी है तुम भी आजाओ अबू बकरो उमर मुसमा अली तश्रीफ ले आये खुलामाने अली अब क्या कमी तुम भी आजाओ अबु बक्रों अमर उसमा आनी तश्रीव ले आये खुलाम आने अद्या अब क्या कमी है तुम भी आ जाओ लहाजा सभी हद्राद ले आएं बैठे महबत के साथ इस्टेज महबत पे इलाके के बड़े बड़े वुनमा मौझू है पृत्रम जनाब हाफिस सुल्टान साहब मौनाना शेकीन साहब हमारे हाफिस खालिद सहाब हमारे परवेश भाई और अल्हम्दृ इल्लाइब वहुत सारे वुलमा बैठे हैं सदरे जन्नतुलकाद सांथ जिनको नहीं जानता जिनको देखने के बाद जन्नत याद आता है जानता हूँ पहचानता हूँ अगर सभी लोगों का नाम हो तो टाइम बहुत जादा निकल जाएगा है ना इसलिए आप जरा महरूम रहेंगे अशार से इसलिए मैं चाहता हूँ कि बड़ी बरक रफ्तारी के साथ हम सफर करें और आपकी समाहतों के करीब हो जाएगा अब य जिस जिस पह एमाम-e-हुसेन और करबला वालों का फैजान जारी होता है ना वो पैसे का मुह्ताज नहीं होता है पैसा उसका मुहताज होता है अब आई हज्जात कि प्रोग्राम की कारवाई को आगे बढ़ाऊ चार मिस्टे में पढ़ना चाहता हूं सबसे पहले मैं अब चार मिस्रे पढ़ता हूं कि दस्ते तलब उठाईए फर्याद के लिए जरा सा एक मर्तबा जोंगे कह दीए तो सुभान अल्ला अचाए जो लोग कुर्सी पे बैटे हैं वो लोग इतने भी आईपी हैं कि वो लोग बोलेंगे भी नहीं अब लाँ अब भी आईपी हैं अपने चैंबर में अपने औफिस में आप आईपी हैं यहां हर श्कुला में हुसैन बन कर बैठा हूँ तो जरा सभी लोग हाथ उढ़ा के कहे दें सुभान अला चौता मिस्रा आप तक तेंचें तो इंशालला आपकी महपतें मिलनी चाहिए अगर इस्टेज वाले चाहें तो कम पढ़े लेक्षे को भी साहबे चुब बहुत अस्तार बना सकते हैं